Hello everyone, my name is Jiten, back another video. आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम एडोब Photoshop 2022 में Passport Size Photo क्रिएट करना बताएंगे। तो ये मेरी नॉर्मल फ़ोटो है जो कि मैंने फ़ोन से क्लिक की हुई है, तो इसके हम Passport Size Photo क्रिएट करना बताएंगे। तो मैं फाइनली एडोब Photoshop को ओपन कर लेता हूँ। फाइनली हमने एडोब Photoshop को ओपन कर लिया है। फाइनली फ़ोटो को हम एडोब Photoshop में ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। ड्रैग एंड ड्रॉप करने के बाद सबसे पहले स्टेप ये होगी, हमें फ़ोटो का BackgroundChange करना पड़ेगा। BackgroundChange करने के लिए हमें पेन टूल का यूज़ करना पड़ेगा। तो हम पेन टूल को प्रेस करते हैं और बैकग्राउंड को, को सिलेक्ट करते हैं। फाइनली गाइज हमारी फ़ोटो का सिलेक्शन हो चुका है। आप देख सकते हो हमने फाइनली अपनी फ़ोटो का सिलेक्शन कर लिया है। फ़ोटो सिलेक्शन करने के बाद हमें फ़ोटो का बैकग्राउंड को रिमूव करना पड़ेगा ताकि हमारा बैकग्राउंड Passport Size Photo में अच्छा लगे। हमारी फ़ोटो का बैकग्राउंड सेलेक्ट करने के लिए हमें पहले तो हमें इस बैकग्राउंड को सिलेक्ट करना है, क्योंकि ये जो अभी सिलेक्शन बना हुआ है ये हमारी फ़ोटो पे सिलेक्शन बना हुआ है। तो इसे सेलेक्ट करने के लिए हमें शिफ्ट कंट्रोल और आई प्रेस करना होगा। तो आप देख सकते हैं हमने बैकग्राउंड को सिलेक्ट करके और बैकग्राउंड को वाइट कर दिया है, जिससे हमें क्या है, हमारा बैकग्राउंड प्रॉपरली रिमूव हो चुका है। रिमूव होने के बाद हमें कंट्रोल डी प्रेस करना है। डी प्रेस करने के बाद आप देख सकते हो हमारी फ़ोटो का बैकग्राउंड प्रॉपरली रिमूव हो चुका है। अब हमें इसे क्रॉप करना होगा पासपोर्ट साइज़ में। तो पासपोर्ट साइज़ में क्रॉप करने के लिए हमें प्रेस सी करना होगा और Passport Size Photo की जो साइज़ होती है पैंतीस एम एम इंटू पैंतालीस एम एम, तो हमने साइज़ ऑलरेडी डाल रखी है पैंतीस इंटू पैंतालीस एम एम और दो सौ रेजोल्यूशन पे क्रॉप करना है। तो हम इसे क्रॉप करते हैं।
इसे हम अपने हिसाब से एडजस्ट करके क्रॉप कर सकते हैं। ताकि हमारी फ़ोटो और ही अच्छी अच्छी दिखे। तो आप देख सकते हैं मैंने 35 बाई 45 एम एम में फ़ोटो को क्रॉप कर लिया है। क्रॉप करने के बाद सिंपली हमें इस फ़ोटो पे स्ट्रोक देना है। सबसे पहले फ़ोटो पे स्ट्रोक देने के लिए कंट्रोल ए से हमें फ़ोटो को सिलेक्ट करना पड़ेगा। वी प्रेस करके फ़ोटो पे सिलेक्ट करके कंट्रोल ए प्रेस करना है ताकि हमारा फ़ोटो का सिलेक्शन बन जाए और एडिट पे जाके स्ट्रोक देना है। स्ट्रोक ब्लैक कलर कर देना है ताकि हमें फ़ोटो पे हमारी फ़ोटोज जो फोर बाई सिक्स पे पेपर पे जो हमारी आठ फ़ोटोज़ बनेगी वो हमारी अलग अलग दिखे, तो इसलिए हमें स्ट्रोक का उपयोग करते हैं। तो मैक्सिमम स्ट्रोक देना है हमें दो का। तो फाइनली हमने स्ट्रोक दे दिया। फ़ोटो में स्ट्रोक देने के बाद में आपको नॉर्मली एक एक्शन का उपयोग करना पड़ेगा जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस एक्शन से आपको फ़ोटोज़ को अलग अलग ड्रैग एंड ड्रॉप नहीं करना, ओनली उस एक्शन को प्रेस करने से आपकी आठ पासपोर्ट फोर सिक्स पेपर में ऑटोमेटिक सेट हो जाएगी। तो मैं बताता हूँ वो एक्शन कौन सा है। तो आपको विंडोज़ में जाना है और एक्शन में जाते जाना है। तो मैंने ऑलरेडी वो एक्शन ऐड कर रखा है, तो मैं वो एक्शन यूज़ करके बताता हूँ आपको। तो नॉर्मली मेरा एक्शन है, है ये आठ पी पी फोर सिक्स, मतलब आठ पासवर्ड फोर सिक्स के पेपर में ऑलरेडी सेट हो जाएगी। तो मैं आपको करके बताता हूँ। तो देख लो, मेरे को बिना किसी ड्रैग एंड ड्रॉप किए बिना यह मेरी passport size photo automatic four six paper में सेट हो गई है। तो आप ऐसे ही इजी वे में डिस्क्रिप्शन से एक्शन डाउनलोड करके उसे यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसे सिंपली हम सेव कर लेंगे। सेव करने के लिए शिफ्ट कंट्रोल ई। सबसे पहले तो हमें जो फाइलें ओपन हुई है उनको मर्ज करना होगा। मर्ज करने के बाद में शिफ्ट कंट्रोल एस करना है ताकि हमारी फ़ाइल सेव हो जाए। तो हम इसे डेस्कटॉप पे सेव कर लेते हैं। तो मैंने इसे डेस्कटॉप पे सेव कर लिया और आपको दिखाता हूँ इसकी जो क्वालिटी है, जो हमारी Passport Size Photo बनी है। तो मैं नॉर्मली Photoshop को तो मिनिमाइज़ कर देता हूँ और आपको क्वालिटी दिखाता हूँ। तो हमारी ये Passport Size Photo रेडी हो गई है, आप देख सकते हो। एक मोबाइल की फ़ोटो से हमने कैसे Adobe Photoshop 2022 में Passport Size Photo क्रिएट किया है। तो आप भी ऐसे सिंपल वे से कर सकते हैं। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। ये किसी भी टॉपिक से रिलेटेड आपको वीडियो चाहिए तो comment बॉक्स में आप टाइप करके मैसेज कर सकते हो कि मुझे इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।